जी असाम मुलेकूम विवेश, वेलकम एड़ोवन चैनल केट प्रैक्टिस, विवेश आज की वीडियो में हम 3D Max को कम्प्लीट डेटेल से सीखेंगे, इस वीडियो में मैं आपको 3D Max को सिंपल और इजी वेश में हच प्रैक्टिकल स्क्रीन पे आपके सामने शो करूंगा आ आपने इस स्टेप्स को फॉलोव करना है, तो टाइम बहुत कीमती है, लेस्ट गेट स्टार्टिट, विवेश सबसे पहले आपने 3D Max को ओपन कर लेना है, आप पर जो भी बच्चे ना आप उसको ओपन कर ले, मैं 3D Max 2018 यूस कर रहा हूं, तो मैंने इसको ओपन कर लिया, उपन करने के बाद सबसे बहले हम कुछ इसके interference के बारे में बात करते हैं, फिर हम फर्दर ओर अगे चलेंगे, अगर interference की बात की जाए, तो सबसे पहले उपर आपको यहाँ पर जो बार नजर आ रही है, हमें आप दिखाता हो आपको, इसमें option मौजूद है, file है, edit है, tools है, यह basically आपकी main bar है, तो इसमें आपके पास different option मौजूद है, file, edit, tools, group, views, create, modifiers, animation, craft editors, rendering, civil view, customize, scripting, content और different यहाँ पर मौजूद है, तो basically यह आपकी main bar है, इसके अदर आपके different option मौजूद है, उसके बाद अगर हम बात करें, next हमारे पास यह बार आती है, चोके है हमारी tool bar, इसम select by name, इसमें viewpoint भी है, आपके पास, यहाँ से आप इसको angle snap toggle है, और different option मौजूद है, जो जब हम इसको practically यहाँ पर design करेंगे अपने product को, तो इसमें इसारी यहाँ यहाँ पर use होंगी, तब आपको और बेतर तरीके से समाझ आ जाएगा, तो अभी आप basically थोड़ा सा brief introduction ले ले इसमें आपके पास display geometry, display shapes, different shapes हैं जो हम यहाँ से draw कर सकते हैं, उसके बाद आपके पास display hidden objects हैं, और display frozen objects हैं, किसी layer को अपने freeze करना है, किसी layer को अपने काम नहीं करना है, उसको अप freeze कर सकते हैं, इस तरह यहाँ पर different option मौजूद हैं, अगर हम right side की बात करें तो right side में हमारे पास जो आपका जो main काम है वो आपका यहाँ से right side से, right side पे आपके पास यहाँ पर जो है, वो command panel है, basically आप यहाँ से different shapes को रोग कर सकते हैं, जैसा कि यह box है, cone है, sphere है, slender है, te-pot है, plane है, इस तरह different यहाँ पर option मौजूद हैं, उसके बाद इसमें और भी different option है, यहाँ से आप पर आपके पास यह object type है, lights को आपने, कोई भी blend house design करें हैं, उसमें अपने lightning करनी है, तो यहाँ से आप उसको lighting भी दे सकते हैं, दिवड़ यहाँ पर आपके पास देख सकते हैं, different lighting की option मौजूद है, targeted light है, free light है, physical light है, sunlight है, वो update से दे सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपके हैं, तो modify की list है हमार पास, इसमें हमार पर different option मौजूद हैं, तो यह complete package है हैं आपे, उसके बाद अगर हम यहाँ पर नीची आए, तो नीचे bottom पे आपके पास, यह बिसके लिए animation के tools हैं, यह आप animation में use होते हैं आपके, और यहाँ पे आपको right side पे option अजरा आ पर maximize viewpoint toggle, मैं इस पर click करता हूँ, मैंने जैसे इस पर click किया, तो मेरे पास four windows हो गए हैं, basically आप 3D Max में four different viewpoint में काम करते हैं, सबसे पहले आप इस वाले viewpoint को देखें, click करेंगे, तो यह आपका top view है, यहाँ पर आपका front view है, यह आपका left view है, और यह आपका perspective view है, तो आप जिस point select हो जाएगा, मैं दुबारा बता देता हूँ आपको, इस वे click करेंगे, आप उपर करें, मैं आप top view में काम करना चाहता हूँ, तो मैं top view को select करूँगा, और यहाँ से maximize viewpoint toggle को click करूँगा, मैं जैसी click करूँगा, मिरे पास एक बड़ी screen के अंदर वो viewpoint show हो जाएगा, तो आ आप इसमें कोई भी viewpoint select कर सकते हैं, जिस पे भी आप काम कर रहे हो, फिलहाल at a time मैं यहाँ पे perspective view में काम कर रहा हूँ, तो मैं इसको click करूँगा, और यहाँ से toggle करूँगा, तो मिरे बस एक बड़ी screen show हो जाएगी, तो मैंने बिसकली इसमें काम करना है, तो यह यह ब्रीव सा introduction हो गया, 3D Max के बारे में, आपकी कौन सी बार कहा है, कौन सा option किस तरह यूज़ करना है, उपर जैसे आगे हम फदर चलेंगे, फदर इन design करेंगे practical, फिर वह आपको वह ज़्यादा चीज़ें समझ आ जाएंगी, तो यहाँ तक अगर आपको कोई issue है, कोई problem आ रही है, तो आप मुझे comment section में बता सकते हैं, so next आप हम चलते हैं, अपने final step की तरफ जिसमें हम एक room को design करेंगे, उसको draw करेंगे, उसमें texture apply करेंगे, चीज़े import करेंगे, और इसमें background को apply करेंगे, doors, windows, हर चीज़े, उसमें details है, आपकी सारी queries यहाँ पे clear हो जाएंगे, आपने just focus और मेरे steps को follow करना है, ठीक है जी, so let's get started, यहाँ पे right side पे आपको एक option नदर आ रहा होगा, plus का sign नदर आ रहा होगा, अपने plus पे click कर देना है, अब simply यहाँ पे plus पे click करने के बाद, यहाँ पे हम उसके नीचे एक option नदर आ रहा है, आपको geometric house पे click करेंगे, यहाँ पे सबस और इसको उपर की तरफ extrude कर देंगे, मौस ही करेंगे आप इसको, यह आप देख सकते हैं, मैं इसको जितना नीचे लगे जाना चाहूँ, उपर लगे जाना चाहूँ, यहाँ एक्स्टूड हो जाएगा, तो हम इसको कुछ हाइड तक extrude कर देते हैं, और इसके बाद मजी तो right side पे आप इसकी editing कर सकते हैं, आप इसको scroll down करें नीचे, scroll down करते हैं, यहाँ पर आपके पास parameters में option बजूद है, length, width and height, आप इसकी length, width and height को कुछ अज़स्ट कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं मैं लैंध को अगर इंक्रीज करना चाहूं तो मेरा जो बॉक्स है वो इंक्रीज हो रहा है यह आप देख सकते हैं कम करना चाहूं तो कम हो रहा है तो मैं इसकी लैंध को इंक्रीज कर दिया इसी तरह मैं इसकी जो ब रिखने को पीग दीजाओ रिखने कि अब इसकी आप हाइड को भी आजड़ कर सकते हैं तो मैं इसको तो रखने किरीज करते हूं मैं यह स्कूल इसको इसे करते हूं । आपके जी आल्ट प्रेस करेंगे आप सको 360 व्यूंध में भी देख सकते हैं ठीक है तो यह आपका बोक्स है उसकी हमें एडिटिंग कर ली अब आभ देगARK है वी पर से पना विएर उसकी इंटिरियर डेजैनिंग करेंगे तो इंटिरियर डेजैनिंग के लिए हम उप्र से जह हमारा टॉप वीपटो यहांँ से फिलाल खतम कर देते हैं, फिर बाद में हम उसके लिए यहां पर सीलिंग प्रोवाइड करेंगे, तो हम इसको टॉप वियू को हम उपर सहतम कर देते हैं, ताके हमें इंटिरियर वियू नजर आजाए सारा, ठीक है, तो क्या करेंगे, आप बॉक्स को सलेट करेंगे, इस पे आप लेट क्लिक करेंगे, और लास्ट में आपको नजर आए, उप्शन नजर आएगा, कनवर्ड टू इसमें आपके पास फ़ोर आपशन मुझूद है, कनवर्ड फो, एडिटेबल मेस, एडिटेबल पॉली, पैच और नफ तो आप इसमें पोली पैच को सेलेट करेंगे पैच पर क्लिक करेंगे राइट साइड पर आपके पास डिफिनिट आप्शन शो हो जाएंगे यह आप देख सकते हैं इसमें सबसे पहले आपके पास यहां पर आप्शन मुझूद है राइलिमेंट का नेक्स आपके पास पैच का है Онज है हंडल है और वर्टिक थैगल आपे पैच पे क्लिक करने के बाद आप इसके टौप विवे क्लिक करेंगे और डिलीट को प्रेस करएगेके आप देखेंगे मैं इभी डिलीट को जैसी सी प्रेस करूंगा मेरा जो टॉप हुआ यहां से रिभू हो जाएगा तो मैंने इसको पैच किया और डीलिट को प्रेस करेंगे तो मैंना जिप टॉप यूव है वह हो है आप देख सकते हैं यहाप देखें हमारा जो उपर वाला टॉप यूव है वो डिलीट हो चुक वोगर हम इसकी walls को भी draw करें, walls की thickness को adjust करें, उसको किस तरह करेंगे वो आपको बताता हूँ, box को select करेंगे, box को select करने के बाद आप यहां से modifier list में जाएंगे, modifying list में, यहां पे आप इसको scroll down करेंगे, नीचे, यहां पे आप इसको नीचे scroll down करेंगे, और scroll down करने पे आपको यहां पे एक option नज़र आएगा, shell का, तो हम इसको नीचे click करते हैं, यहां पे हम देखेंगे हमारा option कहां पे है, तो exactly, यहां पे आप देख सकते हैं, यहां पे आप पस तकरीम लास्ट में आपको यह option नज़र आएगा, shell का, तो आप shell पे click करते हैंगे, अब जैसे मैंने shell पे click किया, इसमें भी इसकी different settings मौझूद है, यहां आप देख सकते हैं, override, inner, matte और इस तरह different यहां पे edge mapping और different option मौझूद है, अब हमारा basically काम है कि हमने जो walls हैं, उनकी हमने thickness को increase करना है, वो कैसे करें, यहां पे आपको लिखावा नजर आ रहा हूँगा inner amount, तो inner amount पे आप click करेंगे और इसकी thickness को increase करतेंगे, यह हमने इसकी thickness को increase करते हैं, इसी तरह आप इसकी outer amount पे click करके, wall की जो thickness है, वो अपने हिसाब से adjust कर सकते हैं, अब यह मैं आपको zoom करके दिखाँगा, तो हमारी basically wall जो है, वो adjust हो चुक्ती होगी, इसको मैं thickness or increase करूंगा, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको सही एक जिक्लिश होगा, जैसे increase करूंगा, इसकी thickness भी increase हो जाएगा, यह आप देख सकते हूँ, तो मैं इसको increase करते हूँ, यह पीचे करते हैं मैं इसको, अब इसको अपने असाब से adjust कर सकते हैं, कोई issue नहीं है, so basically आप इस तरह अपनी walls को adjust कर सकते हैं, modifier list में जाके वहाँ से आप shells select करेंगे और shell के बाद अपनी walls को adjust करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको zoom करके दिखा रहता हूँ, फ्रेस्टी में आप देख सकते हैं, हमने जो walls को adjust कर लिए, आप देख सकते हैं उनकी thickness increase होगी है पहले की निस पर, तो इस तरह आप इसकी different अपने साप सी यह भी आप ठेक साफना रखना चाहें, आप इसको इस तरह adjust कर सकते हैं, यहां तक okay हो गया, अब हम चलते हैं next step की तरह next step है हमारा texture, हमने इसके उपकर texture किस तरह apply करना है, so main चीज सबसे 3D Max में सबसे main चीज है इस तो चीज़ नहीं, यह texture है यह आपकी rendering है, तो सबसे बहले हम texture की बात करते हैं, texture की में सबसे पहले आपने अपने पास कुछ texture download करके रख ले नहीं है, जाट से आपको मिल जाएंगे texture, तो आप उनको आपके अपने पास download करके रख लें, तो मैं यहां पर करता हूँ texture apply, Sibri मैं M enter करूँगा material adder, M enter करूँगा, आप देख सकते हैं, मेरे पास इस तरह की window show हो जाएगे, थोड़ा सा wait करेंगे, यह refresh होगा, ओके, यहां पर आपके पास हैं, जो आपको different colors की बहुत नजर आ रही हैं, यह basically slots हैं, यह आपकी slots हैं, यह slot मैं रख लगता हूँ, अपने floor के लिए different slots को आप different texture देगे, यहां पर save कर सकते हैं, फिर यहां से simply अपने product के अंदर को use कर रहेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले यह मेरे पास slot में select करता हूँ, अब यहां पर आपके आपके पास different options हैं रहेंगे, तो आपके पास basically material editor के दो modes हैं, मैं आपको दोनों बताता हूँ, फिर आपको बताँगा simple कौन सा आपने कौन सा अपने यूश करना है, एक आपके पास है slate material editor और एक आपके पास है compact material editor, ठीक है, तो आपने हमेशा compact material editor में काम करना है, अगर आप फर्स करें, आप 3D mix open करते हैं और आप जब material open करेंगे, तो आपके पास material editor है, वो slate में जा रहा है, तो आपने इसको compact में change कर लेना है, वो कैसे कर ले हैं, वो मैं आपको दाता हूँ, पहले मैं इसको compact to slate में change करता हूँ, मैं words में जाओंगा, मोर्स में क्लिक करके, स्लेट में क्लिक कर दोगा, आप देखेंगे, अब मेरे पास मेरा material editor है, वो different show हो रहा है, तो basically यह थोड़ा सा मुश्किल है, इसमें आप confusion के जांसे जाता है, और चीज़ें थोड़ी से mix हो रही हैं, तो यह beginners के लिए मुश्किल हो जाएगा, तो आपने simply अगर आपके इस तरह का material editor show हो रहा है, तो आपने simply पर modes में जाना है, और यहां से compact को select कर लाना है, अब आप देखें, तो यह हमारे पास उससे थोड़ा सा simple I use करने के लिए, यहां पर आपने क्या करना है, यहां पर आपके पास different option मौझूद हैं, तो आप एक किसी भी slot को select करें, यह मैंने इसको first value को select कर लिया, यहां पर आपको option नदर आएगा physical material का, physical material क्लिक करेंगे, और यहां से आप इसको standard कर देंगे, wait करेंगे थोड़ा सा, तो आपने simply diffuse के सामने, यह जो एक block सा बनावा है, इस पर click कर देना, मैं इस पर click करूँगा, यहां पर click करने के पाद यह आप देख सकते हैं, यहां पर different option मौझूद हैं, तो आपने simply यहां पर सबसे पहले ओपर bitmap को option नदर आ रहोगा, उस पर click करेंगे, यहां से आपने texture को select करना है, तो मैं देख लेता हूँ मेरे पसकून से texture available है, so texture, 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 कोई भी texture आप select कर सकते हैं, यहां पर हम देख लगता है, so यहां पर मेरे पास कुछ texture available है, जैसे कि यहां पर available हों है, तो यहां पर यह texture नमे से कोई भी हाप select कर सकते हैं, मैं यहां पर अपनी walls के लिए outer walls के लिए texture को select करूँगा, मैं देख लेता हूँ कुन सा best texture मेरे लिए है, so scroll down करेंगे नीचे इसको, scroll down करेंगे, scroll down करेंगे, और यहां पर मैं कुछ exact select कर लगता हूँ, जो भी आप हो यहां पर best लागे, आप उसे select का सकते हैं, यहां पर हम brick वाला कुछ select कर लती हैं texture, इसको इसको मैंने यहां पर slide कर लिया, double click करूँगा, यहां से okay कर दूँगा, तो मेरी जो texture है, वो मेरी slot पे show हो जाएगा, ठीक है, अब अब अपने क्या करना है, अब अब अपने इसको अपने जो design है, अस पर apply करना है, उसको कैसे करेंगे, आप simply अपने product को select करेंगे, इसको left click करेंगे, और यहां से आप इसको convert to editable poly करतेंगे, ठीक है, poly करने के बाद polygon पर select करेंगे, और इसको select करेंगे, अब अब अपने just be side पर texture apply करना है, इसको select करेंगे, select करेंगे, वही method है आपने polygon editable poly select करना है, अब हमआसे इसको एक side को select करेंगे, अब आप Shift Press करेंगे और शारी slides को select करते जाएंगे, Shift Press करता हूँ, sorry Sorry Controls, Control प्रेस करेंगे और इसको आप सारी sides से select करतेंगे, करतेंगे और इसको विकारतेंगे इसी तरह आप अंदर भी का सकते हैं हम अपर में और ज्पते इस अजाइन मटेरियल टू सेलेक्शन आप इसको मटेर्ड तो सेलेक्शन करेंगे और यहां से शोशेडिड मटेरियल करेंगे तो आपका जो हुआ है भीम यूपर शोजाएगा हैं अब देखते हैं यह वह टेक्श्चर स्लेट किया अब इसमें और भी टेक्स्टर करसक सकती है मैं सबस्क्राइब देब देता हूं कि यह द्याइब अधरा असानी हो जाए तो मैं इसको चेंज करके क्यों टेक्श्चर अपलाय करें हो जो कि थोड़ा सब ब्राइट हो इस इस तो मैं इसको यहां से अज शो शेटिन में व्यूपॉइंट करूंगा हो जाएगा अब अब देखें तो मारा जो टेक्स्चर है वो बिल्कुली उसकी जो में शो ऐसे हो रहा है जासे वह बिल्कुली कंजेस्टर है तो हमने इसको अ है इसके स्केल को अज्रेस्ट करने हैं वो कैसे करेंगे यहां पर नीचे आपक आप्प्षीन झरार रहा है साईजिस के आप सक्लेएं और इसको इंक्रीज ambos को हैड்ग कर सकते हैं और तक Bears को हैट को कैसे करेंगे आप देख सकते है मैं जैसी चेंछिंग कर रहा हूं मिरा ज तोड़ा सा उप्राइट टेक्ट्ट्र यूज करेंगी तो भी टेक्ट्र उड़ा सकते हैं अब यहां पर इंटरने बहुत से टेक्ट्ट्र अवेलेबल है वहां से डाउनल करके अपने पास रखेंगे और इसमें इसको लगते हैं इसमें आप यहां से यूज कर लते हैं सो इसको में अज्जस कर लते हैं इसकी आप वेट और हैट को यहां से अज्जस कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं यह आप देख सकते हैं हमारा जो टेक्सर है आप पहले भी इसको देख सकते हैं और आप देखें तो हम इसमें डिफरंस आपको शो हो रहे हैं आपके तो आप इसमें और इसकी साइज को चेंज कर सकते हैं यह आप देख सकते हैं है थोड़ा साम इसको और चेंज करेंगे कि अलिटल विट मॉर कि अच्छो कि अच्छो कि अच्छो आप यहां से आप इसको क्रोस कर देंगी अब आप देखें में आतको अगर 360 वीव में देखा हूं तो आप देख सकते हैं हमारा तो टेक्स्टर है आप हरी वाल के ओपर अप्लाई हो जोगा है यह आप देख सकते हैं हमने ब्रिक टेक्स्टर को को स्वाइब किया था और यह हम रिपास हमें मारी वाल्स पर सेफली को अपलाई ओचोगा है अब हम चलते हैं इसी तरह हमने interior को design करना है interior को कैसे design करेंगे simple वह concept है edible poly poly से आप इसको select करेंगे हम select किया और कंड्रोल से हम अपनी सारी walls को select कर लेंगे आप वाल्स को select कर लेते हैं यह दो walls है hold press करके hold press करके mouse से हमस्को घुमाएंगे पिर हम control से select कर लेंगे सारी walls हमने interior वाल्स select कर लिए अब इस यहां से नई slot लेंगे और bitmap पे जाएंगे, आप bitmap का option नजर नहीं आ रहा, तो आप physical material पे जाएंगे, यहां से आप standard पे जाएंगे, standard पे जाने के बाद यहां पे diffuse पे जाएंगे और यहां से bitmap पे चले जाएंगे, फिर यहां से हम अपनी integer walls के लिए कोई texture स्लेक्ट कर लेते हैं, यहां पे आप स्लेक्ट कर लें उसको, यह वाला texture हम प्रेक्ट कर लेते हैं, अब इसी तरह आप इसकी, इसका skill को adjust करेंगे, तो इसको कैसा करते हैं, हम देख लेते हैं, पहले इसको आप यहां से assign material करेंगे, और यहां से show shaded material करेंगे, तो आपके पास नहापर show हो जाएगा, तो इसको हम adjust कर लगें, कोई भी material आप इस तरह इसमें, इसको adjust कर सकूँ, width हम उसकी और increase कर देंगे, और यहां से हम इसकी height को इंक्रीज कर देंगे, मेरे पास फिलाल यह टेक्सर अवेलिबल थे तो आप इस तरह इंटरनेट से और भी बहुत ही खुब्सूर्ट टेक्सर अवेलिबल है, वहां से नहूर करके रख सकते हैं अपने पास, मेरे पास फिलाल यह अवेलिबल थे तो मैं यह यह टेक्सर यूज कर रहा हूँ, इसके थोड़े से हम विट को इंक्रीज करते हैं, इसे हैट को इंक्रीज करते हैं, तो इसी तरह आप यह अपने इपनी वाल्स की में उसको आपको 360 में दिखा देता हूँ, यह अपने इंटिरियर वाल्स को यहां पर टेक्च्चर कर दिया, अब इसी तरह आप इसको जो आपका फ्लोर है उसको टेक्चर करेंगे, तो हम इसको यहां पर next slot में जाते हैं, यहां से हम physical material में standard में और यहां से हम diffuse में जाएंगे, diffuse bitmap पर जाएंगे, और यहां से अपनी जो हमारा फ्लोर है उसको यह texture apply करतेंगे, अभी आप देखें तो इसको हम अप्लाइ करते हैं, assign material करेंगे, यहां से आप इसको show shaded material करेंग then, sorry हमने इसको select नहीं किया, यहां से आप सबसे पहले editable police इसको select करेंगे, then आप इसको assign material करेंगे, और show करेंगे, अब आप देखें तो हम scale को adjust करेंगे इस तरह आप इसकी scale को adjust करेंगे, आप देख सकते हैं, अभी हम थोड़ा सावर इसको adjust करेंगे, increase भी कह सकते हैं और इसे decrease भी कह सकते हैं, so इसकी height को थोड़ा सावर increase करेंगे, width को भी increase करेंगे बहुत ही simple method है, आपने इसको focus करना है कि मैं किस तरह इसको draw करना हूँ, scale को adjust करना बहुत जरूए रहे हैं, अगर आप scale adjust नहीं करेंगे, तो आपका texture पिल्कुल different ही, वो सही apply नहीं होगा, उसमें, इसका scale है, वो बहुत छोटा मदर आएगा, तो आपने इसकी texture को बहुत ही details है, यहाँ पर दिखना है कि मैं किस तरह उसको apply कर रहा हूँ तो इसको okay, so यहाँ तक complete हो गया हमारा text है यहाँ पर apply हो चुए अब हमें अपको इसको 360 view में दिखाता हूँ, यह हमारा outer walls है हमारी, यह आप देख सकते हैं, और यह हमारी interior walls है, इसमें अभी different text है apply कर सकते हैं, और यहाँ पर हमारा यह फ्लोर है, तो यहाँ तक okay हो गया, यहाँ तक को issue आपको, यहाँ तक सेफली हमने इसको edit कर लिया, तब यहाँ पर हम इपने doors provide करेंगे, doors के लिए opening करेंगे पर रहे तो वो किस तरह करेंगे, वो मैं आपको उताता हूँ, आपने simply अपना viewpoint change करना, मैं viewpoint change करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं different viewpoint हाँ, आपके पास top ह left है, front है, left है और orthographic है, यहाँ पर सबसे पहले हम top में जाएंगे, top में जाने के पात, यहाँ पर आप इसको toggle करेंगे, यहाँ दिक्स के toggle किया हमने, और यहाँ पर box पर click करेंगे, यहाँ पर हम एक box draw करेंगे, किसी भी direction में draw कर लेंगे, यहाँ पर आपने door provide करना है, तो मै यहाँ पर एक box draw करूँगा, जो के, थोड़ा सा मेरी wall के बाहर होगा, और थोड़ा सा अंदर होगा, मैं देख सकते हैं, इसको मैं view point आपको दूसरा, इसमें हम कर लोगते है, यहाँ पर यहाँ पर view point है, इसमें हम यहाँ पर draw करेंगे, कि आप देख से, जैसे मैं यहाँ तॉप व्यू में ड्राउ करूँगा मेरे पास यहां पर और्थोग्राफिक में शो हो जाएगा तो यह आप देखें यहांप मैंने ड्राउ किया और मैं इसकी इलिट रखता हूँ चीक है मैं क्लिक है अब अब देखें तो यहां पर इमारे इस व्यू पॉइंट में मर्पस् यहां से नोें तॉप्शन है लोगने इसे मुतने उपस्ति करेंगे अदो कर आई है यहांट कुछ निघिए है और देखेंघ कृण के फॉर यह को आधे को अब न ones नरा निखेंगा ए वीजुन कि में यह उसको अड़र को हमारे पास फिर को यहां ल Εंक्षास करेंगे यहां से कर सकते हैं participate यहां पर यहां पर इसको कुरुआ इसने करने हैं प्रहिस किकिए हमारा यहां पर दोन की तैना ये हम ही ओपनिन सब्सक्राइन के पहला है पहले हम विंडों भी ड्रॉख कर लएते हैं इस साथ फर दोनों की एक साथ opening आपको करके बताओंगा हम चलते हैं इसको अप मोडिफाइब भी कह सकते हैं आप इसको स्लाइड करेंगे दोर को यहां से आप मोडिफाइंग यिस्ट में जाएंगे और यहां साथ इसके length को width को increase कर सकते हैं height को तो मैं इसके height को तोड़ा इंक्रीज करना चाहूंगे आप देख सकते हैं मेरे door की height increase हो रही है और इसके width को कम दाता कर सकता हूं ठीक है जी okay हो गया चलें हम नेक्स चलते हैं नेक्स हम अपनी window पर जलते हैं प्रश्च के लिए same process है आप उना viewpoint change करेंगे अब इसी तरह आप यहां पे एक विंडोर करेंगे बॉक्स पे जाएंगे बॉक्स ट्रॉद और यहां से हम बॉक्स लेंगे और इसकी हम direction में यहां पे एक बॉक्स ट्रॉद आप देख सकते हैं आप इमारे पास बॉक्स ट्रॉर और यह वापिस अपने व्यूपॉइंट पर आएंगे व्यूपॉइंट चेंज करेंगे अब आप मुद दिखाऊं तो यह हमारा बॉक्स यहां पर ट्रॉग होगी आप इसको बैसिकली हम एड्रेस्ट करेंगे किस तरह इसको एड्रेस्ट करना स्लेक्ट और मुव पर यह विंडू है सो मोडिफाइ में जाते हैं मोडिफाइ में जाने के बाद हमने विंडू की जो लेंथ है उसको इंक्रीज करेंगे थोड़ा सा उसकी विर्थ को इंक्रीज करेंगे स्वरी विर्थ हो नहीं हाइट को यह हमने इसकी हाइट को इंक्रीज कर दिया लेंद को त पेसिंग को खाल ली करना है तो किस तरह करेंगे इसों को जैट करना है입니다 यहां से आप जाएंगे फ़्तिकर फ्발क्राफ और प्लेन को एक प्लेन sun कफा उपिक और आप्छेचा करेंगे प्रोब करेंगे फ्लेन सब्सक्राइंगे स्थिक करेंगे आप देखे मैं इसको जैसी क्लिक करूंगा मेरा याँ से यो door का area ओ एक्स्रूड हो जायगा इजोई क्लिक करता हूं आप देख मिरे door का area याँ से एक्स्रूड हो गए इसी तरह मैं अगर विंडो के लिए करता हूं तो विंडो के रिए मैं पर फीक करूँ का यह मेरे विंडो आ क्सी डोज किया है बर इस तरह आपके पास कोई भी ट्वागह विंडो Signal पॉसको इस मैंतर से एक रूप का vrij कर देंगे तो एक्स्ट्रूट कर देंगे लिए सबसे पहले आप यहां पर एक option मुझूद है यहां पर आपको डॉर को अधर आएक आपने सिंप्रीज पर क्लिक कर देना है यहां पर तीन डॉर के option आपके पीवट है एक पर एक लीग वाइफ फोल्ड है थो हम यहां से प्रीवट को स्लाइट करने के बाद अपने डुरी एरिया यहां के आपने डॉर करने एक और से यहां पर तो को क्रॉक इस उसको ने तक ऊजिए इस पोट तक डॉर कर लेंगे अ definite अ यहां गोटा कर देन इस पोइंट सेटर तक दें इसकी हम को देज्टमेंट करेंगे भी इसको में किस तरह आइज्ट करना है जसकी हम कर दक दुट करतार तक हम कर दूर किस पूर तक हम कर दो तक हम अग्टमेंट है तो यहां पर हम यह दोर ड्रॉ कर लिए दोर के बाद हम इसकी कुछ एडिस्मेंट करेंगे पर क्लिक करेंगे मोडिफाय में जाएंगे यहां से में इसकी हाइट को थोड़ा सा कम कर देंगे इसको हम हरा थोड़ा साइट को इंकरीज करेंगे तो आइड सो यहांतक हमारे डॉर चुंप्लीट हो गया इसको अफिसमें डिफ्रेंट रिर्जेव बिना सकते हैं और इसमें डिफ्रेंट एडिटिंग कर सकते हैं हो कैसे होगी वह मैं आपको बताता हूँ यहां पर आपको आपको अजरा रहा होगा डबल डोस का आप इसको क्लिक करेंगे तो जो आपका डॉर है वह डबल डॉर में चेंज हो जाएगा प्लिप स्विंग भी कर सकते हैं अब इसको मैं करके आपको अगर आप डॉर को अपन करना जाते है तो आपका डॉर यह आप देख सकते हैं एंडॉर मारा ओपन भी हो जाएगा सो हम इसको ओपन कर लेती हैं डॉर को अब डॉर ओपन हो गया देन उसके बाद यहां पर आप देखें तो फ्रेम है फ्रेम की हम विट्स को इंक्रीज कर सकते हैं यह फ्रेम की विट्स को इंक्रीज कर सकते हैं फ्रेम की टेफ्ट को इंक्रीज कर सकते हैं फ्रेम की टेफ्ट और दोर आफसेट जो है हमारे पास उनको भी यहां पर हम इंक् करें टॉप रेयल है आप रिजो कर सकते हैं पैम्न लाफ इसमें जितने मुजिर देना चाहिए पैनल दे सकते हैं को बेड़ आप वर्रीगल पैनल भी आ तो हम यार बर्टीकल पैनल डाल दें कि है कि हम्नितन oyster okay और इसके हम यह इसमें आप डबल दोर भी कर सकते हैं अगर आप इसको फिलिप स्विंग करना चाहते हैं तो आप इसको फिलिप स्विंग भी कर सकते हैं डबल दोर को अप्शन है अगर आप तो इस तरह आप इस दोर को आजेस्टमें कर सकते हैं दोर की तो आप एक लिए क्लिक करेंगे और इसमें नगर इसकी हम इंक्रीज करना चाहिए इसमें पैनल्स को तैनल्स को लिए ठीक है जी यहां तक क्लीर हो गया हमाना अपर दोर फिक्स हो गया अब अगर हम विंडो बनाएं तो विंडो हम कैसे बनाएंगे विंडो के लिए आप उसी तरह से खीघ क्रक्र Georgia करेंगे आप यहां से कि युपॉंट चेंज करेंगे अपने तौप यूममर जा스टेंगे तौप जाएंगे टॉप ही मग जाने के पात यहां पर जहां पर भी आपकी विंडो बनी हुई है यासा गझा से हम अपकी ह्यां किया त्याइवन इँ कि केळिए कि किसमेंट करेंगे किसमेंट स्टाइट करने के बाद यहां पर आप इसको ड्रॉव करतेंगे क्लिक करेंगे यह ड्रॉव हो जागा अब हम इसको यह अजिस्मेंट खुद ही करेंगे यहां पर व्यूपॉंट को चेंज करेंगे है हमने व्यूपॉंट चेंज किया वारी गंडू है और आपने सिंपली इसको रुटेट रुटेट करना है रुटेट कहाँ पर वयरेबल यह पस क्मांडर सो हुम इसको रुटेट करेंगे हो और डिया हमाँ टीक टिक टीक टीक, यह हमने प्रेटेट गार दिया है इसको और मूब करेंगे और अज्द कि यहां पर हमारी विंडू है वहां पर प्लेस करतेंगे गार्यज कि आप इसके साइज को हमको दोड़ेस्ट करेंगे यहां पर ऑप्षिन है इसका साइज है है यहांसे आफिसको अज्जेस्ट कर से हैं है ओके है शो इसको है है अज्जेस्ट करेंगे और इसको से एक्स करते हैं है है तो यह हमारी विंडो्य chi यह ना पर लग जोगी आप सिंपल आप इसको भी डोर की तरह अगर आप इसको ओपन करना चाहिए कोई कि या कि भी ये वीडियों किसी टाइब की विंट रखना चाहते हैं तो किलिक करेंगे, लिख और यहां से हम इसकी साइट को फ्रेम को अगर रङवे रप्रकरे करेंगा, विट्स को इंक्रीज कर सकते हैं करेंग kannst को आप यह सेम रहने लें और टू पैनल अगर आप मन सिंगल पैनल करना चाहते हैं या डेबल पैनल तो भी आप कर सकते हैं तो इसको हम यहां से सिंगल पैनल ही रखते हैं और विंडो पर आप उपने ओपन करना है तो आप देखें यह मारी विंडो ओपन हो सकती है तो हम उंधयों को होपन नहीं करना चारें तो अब देखें तो हमारा अजो भी हूप हो जूगा है और हमारी विंड़ों भी फिक्स हो जुकिए है आपने क्या करने SIMPLE हम इंक कालर हम भी यहसे Chains में से Currentन Shares आप है जाग से जोगनेceptions करते हैं फब क्राइब stretch कर ले और इसी तरह आफ वीड़ो के लिए भी चेंज बशक्तें लोग इस तरह ये आपकी वीड़ो आगी और ये आपका टोर हो गया वीड़ो में बेटिंग कर सकते हैं जिसका आपना वम गिया था अब इसको भी ब्गर सकते हैं झाल झाल इस तरह हमारी विंड़ भी आ गी और हमोना यहां पर दोर भी फिक्स हो गया अब नेक्स अगरम आगे चलें तो नेक्स आप इसमें और भी कोई चीज इंपोर्ट कर सकते हैं जाए बैट रखना चाते हैं कोई आपका क्लॉक वगरा है कोई भी आप इंपोर्ट इटम इसमें कर सकते हैं उसको किस तरह करेंगे सिंपल आप फाइल में जाएंगे फाइल से जाके इंपोर्ट में जाएंगे इंपोर्ट में जाने के बाद अपने पीची में से जो भी आपकी फाइल है उसको यहां पर इंपोर्ट कर लेंगे तो मैं यहां पर देख लता हूं मेरे पस कोई अवेलिबल है तो मैं उसको इंपोर्ट कर लता हूं अब जब के तो इस पर इम तर जाते हैं यहां से इस वे नहीं से हम कुछ भी इंपोर्ट कर लते हैं कि वे सया हम सोफा को इंपोर्ट कर लते हैं कोई भी आपके बससे अप है निया आप देख सकते हैं है में आपको बसका है युप यह आभ देखते हैं मामरा जो तो पर आपके उप्शन मुझूद है यह क्लिक करेंगे उपर और इससे आपका साइज कम या जदा इसको कर सकते हैं छीग है यहां ते आप इसको रिक्स कर दती है जिसे ओके अब आप देखें तो यहां वारा बेसिकली यहां पर इस तरह सोफा आ जाएगा तो इस तरह कोई भी आपका से इंपोर्टिट इटम है कोई चाई क्लॉक है चेर है बेड़ है सोफा है टेबल है कुछ भी आप उसको इस तरह प्लान मिल ही जाखे उसको यहां पर इंपोर्ट सकते हैं है बहुत ही सेमपल मैंठड अठीक है अब अगर इसले हैं उसक्तों आप दोर या विंडो लगाई है तो अपर बाहिए टोस को भी आप इसको यहां पर पेस्ट कर सकते वहां कि सटाना लगा शुर यह मैं आपको बदाते हूं जैसा कि मेरा डॉर है मैं इसको करता हूँ ड्लीट मैं जाओंगा फाइल में यहां से इंपोर्ट में जाओंगा यहां से मैं कोई डॉर को किसी डॉर को इंपोर्ट कर लाता हूँ करब करूंगा यह तो यहाँ से aman मुन कर दोर आप मेरे ने तो को अपने इस निस ने इंपॉर्ट कर लेता हुए जहां से तो तोड़ा चोटा करते हैं और इसको इस तरह करके आपको नाजमें पेस्ट कर सकते हैं इसको में अजेस्ट कर लेते हैं दोर को कि यहाँ पर आएगा और इस तरह आपके दोर में एक स्पैसिंग में एक सब्सक्राइब कर दोर में तो इस तरह की एडिनिंग करना चाहें कर सकते हैं कि शुर्ब अब तसके साइज को भी आप इनक्रीक कर सकते हैं यहाँ से आपको आप्षिंगा जाएं और इसके साइज को करते हैं तो basically इस तरह आपका दूर्या पर आगर आपको इंपोर्ट डोर लगाना चाह रहे हैं तो आप यहां से दूर को इंपोर्टकर करके प्लैन में लगा सकते हैं ठीक जी यह भी तो हम इसकी rendering पर चलते हैं उन्हें render की तरह करना है so render के लिए आप क्या करेंगे आपके पास उपर यहाँ पर option मुझूद है यहाँ पर देख सकें तो यह rendering का option है यहाँ सबसे पहले उपर आपको render का option नजरा आ रहा हुआ इसके लिए shortcut किया shift plus q shift plus q करेंगे तो आपका जो सीन है वो render हो जाएगा so मैं इसको इस तरह सब्सक्राइब करना चाहरा हूँ कि मैं select करूँगा और shift plus q प्रस करूँगा तो मेरे जो सीन है वो render हो जाएगा कि आप देख सकते हैं तो रहता टाइम लेगा और आपके सीन को render कर देगा यह आप देख सकते हैं इसके रेंडर की setting होती है जितनी अच्छी है आप से रेंडर की setting करेंगे उतना आपका जो So viewers उमीद करता हूँ आप ने इस वीडियो से कुछ नहीं को इस जरूर सीखा हूँ अगर वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देए और साथ बैल आइकन को प्रेस कर देए अगर आप AutoCAD का complete course शीखना चाहते हैं तो इस चैनल पर AutoCAD का complete course अवेलेबल आप वहाँ जाके उसको इसलिए सीख सकते हैं So viewers मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स वीडियो में इंचाहला हम डिफ्रेंट और सॉफ्वेर को एक्स्पोल करेंगे रवेट आपको चिखाऊंगा Adobe Photoshop SketchUp और इस तरन डिफ्रेंट सॉफ्वेर हम सीक्वेंस वाइज लेके च